हेलो नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे रोड डेवलपमेंट के बारे में, क्योंकि हर साल जो है रोड उखड़ जाती है और हर साल सरकार जो है उस पर डिसीजन लेकर के आती है, कुछ ना कुछ आदेश पारित करती हैं। लेकिन इस वीडियो के माध्यम से हम एक प्रश्न के बारे में डिस्कशन करेंगे जो कि 2018 में UPSC के मेंस एग्जाम में पूछा गया था। प्रश्न इस प्रकार से था कि वहनीय यानी कि अफोर्डेबल, विश्वसनीय, धारणीय तथा आधुनिक ऊर्जा तक, तक पहुंच संधारणीय विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए अनिवार्य है। यानी कि अगर विकास लक्ष्य तक जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल होता है कि हमारा विकास भी होता रहे और हमारे संसाधन भी ख़त्म ना हो, अगर वहाँ पे पहुँचना है तो इसके लिए हमारा जो कंस्ट्रक्शन होना चाहिए वो अफोर्डेबल होना चाहिए, यानी कि लोग उसको वहन कर सकें आराम से, उसका किराया जो है उठा सकें, विश्वसनीय होना चाहिए और धारणीय होना चाहिए, धारणीय आधुनिक ऊर्जा तक उसकी पहुँच होनी चाहिए, यानी कि hydrogen fuel, fuel, methane, ethanol, इन सब का प्रयोग करके वो चले तो हम कह सकते हैं कि ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को प्राप्त कर सकता है। भारत में इस संबंध में हुई प्रगति पर टिप्पणी करना था। क्वेश्चन इंग्लिश में अगर बोलें तो access to affordable, reliable, sustainable and modern energy is the sin is a sine qua non to achieve sustainable development goals. Comment on the progress made in India in this regard. तो पहले हम इस खबर को पढ़ लेते हैं फटाफट। यह हर साल की बात है। क्या बात है हर साल की, कि प्रदेश सरकार यानी उत्तर प्रदेश की सरकार सितंबर महीने में आ, सितंबर महीने के मध्य में एक आदेश जारी करती है, बारिश में क्षतिग्रस्त सड़कों की दुरुस्त कराया जाए, यानी जो जो सड़कें खराब हो गई उनको सही कराया जाए। ये हर साल जो है मध्य सितंबर में एक आदेश आता है सरकार के द्वारा। और इसके अलावा गड्ढा मुक्त बनाया जाए। इस बार भी ऐसा ही हुआ, गांव से लेकर नगर तक की सड़कों पर पंद्रह नवंबर के बाद गड्ढा नज़र न आए, इसका लक्ष्य दिया गया है। यह एक ऐसा लक्ष्य है जो हर साल कई प्रश्न खड़ा करता है और कभी शत प्रतिशत पूरा नहीं होता, क्योंकि हर साल ऐसा होता है और हर साल जो है सड़क खराब हो जाती हैं। और सामने विधानसभा चुनाव है 2022 वाला यूपी में, इसके दृष्टिगत ये आशा है कि प्रदेश सरकार इस बार अभियान की गहन निगरानी करेगी और लक्ष्य को हासिल करने का प्रयास करेगी। अन्यथा होता यही रहा है कि नगरों को जोड़ने वाली सड़कें जिन पर नेता, मंत्री और अफसरों के बराबर आना जाना रहता है, उन्हें तो गड्ढा मुक्त कर दिया जाता है, लेकिन गांवों को जोड़ने वाली सड़कें बदहाली लिए सितंबर नवंबर का इंतज़ार करती रहती हैं कि सितंबर नवंबर आएगा, आदेश पारित होगा और उसको गड्ढा मुक्त बनाया जाएगा। निर्माण या जीर्णोद्धार के लिए जिम्मेदार विभाग और कार्यदायी संस्थाएं सजग हो जाएं तो सड़कों के साथ सरकार के खजाने की सेहत भी दुरुस्त रहेगी, क्योंकि अगर सही तरीके से एक बार काम हो जाएगा तो मजबूती बनी रहेगी, उसमें सस्टेनेबिलिटी और कहने की ड्यूरेबिलिटी बनी रहेगी। हर साल ये वाली झंझट नहीं आएगा कि सरकार जो है आदेश आदेश पारित करे और सड़क फिर से बने और फिर से खर्चा लगे। तो एक बार अगर मजबूती से बना दिया जाएगा तो सरकार के ऊपर जो इसका बजट आता है वो भी कम हो जाएगा।
राष्ट्रीय राजमार्गों पर अक्सर देखा जाता है कि छोटे क्षतिग्रस्त हिस्से को भी तत्काल दुरुस्त करा दिया जाता है, लेकिन लोक निर्माण या अन्य विभागों द्वारा निर्मित सड़कों की निगरानी या देखभाल करने वाला कोई नहीं होता। सड़क इंच आ, सड़क इंच में उधड़ती है और फीट होते हुए मीटर किलोमीटर बदहाल हो जाती है, यानी थोड़ा सा उखड़ा फिर धीरे धीरे करके पूरा दूर दूर तक जो है उखड़ जाता है पूरा सड़क है। दूसरी सबसे अहम बात यह है कि जिन सड़कों को नवंबर में जीर्णोद्धार कराया जाता है उनमें अधिकांश की शक्ल दो तीन माह में बिगड़ने लगती है। यह स्थिति निर्माण में गुणवत्ता पर प्रश्न खड़े करती हैं। सरकार को सड़कों की सेहत सुधारने के साथ साथ जिम्मेदार विभागों और कार्यदायी संस्थाओं की कार्यशैली को भी सुधारने की आवश्यकता है कि कार्यशैली अपनी सुधारें, थोड़ी सी जिम्मेदारी के साथ काम करें और यदि उसमें कोई भ्रष्टाचार हो रहा है तो उसको संयमित करें। जब तक अभियान के सर्वांगीण आच्छादन और गुणवत्ता के मानकों का अनुपालन नहीं होगा, अच्छे बुरे की जिम्मेदारी निर्धारित नहीं की जाएगी, स्थिति में सुधार की संभावना सर्वदा क्षीण रहेगी। सरकार को इस बात पर भी गौर करना होगा कि हर साल एक ही तरह के दिशा निर्देशों को जारी होने के बावजूद स्थिति यथावत रहती है तो लोगों का भरोसा ही क्षीण होगा और यह किसी भी सरकार के लिए अच्छा नहीं माना जाएगा। तो ये थी खबर जो कि सिंपल सी है, हर बार आप सभी के मुंह से ये सारी चीज़ें सुनते ही हैं, लेकिन अब ये प्रश्न को हम डिस्कशन करें जो कि 2018 में पूछा गया था। प्रश्न एक बार फिर से पढ़ दें कि वहनीय यानी अफोर्डेबल, अफोर्ड कर सके आराम से आदमी जो भी उसकी मेट्रो या ट्रेन या बसेज हैं या प्लेन है उसके टिकट को, विश्वसनीय हो यानी कि रिलायबल हो, धारणीय हो यानी कि सस्टेनेबल, आधुनिक ऊर्जा तक पहुंच, संधारणीय विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए अनिवार्य है। यानी कि यदि हमें संधारणीय विकास लक्ष्य सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल S.D.G को प्राप्त करना है, S.D.G क्या है तो इसकी संकल्पना सबसे पहले उन्नीस सौ तिरासी में एक समिति का गठन किया गया था, ब्रंटलैंड आयोग का गठन किया गया था। वो उन्नीस सौ सतासी में एक अपनी रिपोर्ट दी थी जिसका पत्र का नाम था our common future. Our common future में S.D.G क्या होता है इसकी डेफिनेशन बताई गई थी कि S.D.G वह विकास की प्रक्रिया है जिसमें वर्तमान की सभी आवश्यकताओं को पूरा करते हुए भविष्य के लिए भी संसाधनों को जो है सुरक्षित किया जा सके, उसको बोलते हैं S.D.G। और 2015 में पंद्रह सस्टेनेबल सत्रह सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को जो है निर्धारित किया गया था और इसके तहत 169 और भी मानक बनाए गए थे जिनको बाई 2030 सभी को हासिल करना है, लेकिन ये किसी के ऊपर बाध्यकारी नहीं है, यानी कोई जो है ऐसा नहीं कर पाया तो उसके लिए कोई सज़ा का प्रावधान नहीं है, लेकिन ये एक लक्ष्य निर्धारित किया गया है। तो यदि इन्हीं लक्ष्यों को हमें प्राप्त करना है तो जो रोड डेवलपमेंट है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है या कहें जो कनेक्टिविटी है वो किस तरीके से हो, उसमें तीन तत्व बताए हैं इस क्वेश्चन में कि अफोर्डेबिलिटी होनी चाहिए, रिलायबिलिटी होनी चाहिए और तीसरा जो उसमें ईंधन का प्रयोग किया जा रहा है वो कह लें कि अक्षय ऊर्जा यानी कि सस्टेनेबल एनर्जी जो है इसका प्रयोग करके बनाया जाए, तब जा करके हम S.D.G को प्राप्त कर सकते हैं। ये तो सिंपल सी ही बात है, लेकिन देखें इसका आंसर हम किस प्रकार से दे सकते हैं।
पहले डेफिनेशन दे देंगे, सतत विकास वह विकास है जिसके अंतर्गत आने वाली पीढ़ियों की आवश्यकताओं की पूर्ति करने की क्षमता से समझौता किए बिना वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं को पूरा किया जा सके, यानी कि वर्तमान वाली पीढ़ी भी अपनी सभी आवश्यकताओं को पूरी कर सकें और लेकिन भविष्य की जो पीढ़ियां हैं उनके साथ कोई समझौता भी ना हो। यानी कि ऐसा नहीं कि जितनी भी पानी है सारा पानी वर्तमान वाली पीढ़ी पी ले और भविष्य वाली पीढ़ी जो है प्यासी रह जाए, या सारे के सारे ईंधन जो हैं पेट्रोलियम पदार्थ या जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उन सबको हम दोहन कर लें इसी समय 10 साल 20 साल 100 साल में ख़त्म हो जाए और आगे वाली पीढ़ियों को ना मिल पाए, तो ऐसा नहीं हो। हम संसाधनों का इसी तरीके से अनुकूलतम उपयोग करें, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करें, ताकि आने वाली पीढ़ियों भी उसको उसका दोहन कर सकें। तो इसको बोलते हैं S.D.G. तो पहली लाइन में डेफिनेशन बता देंगे, उसके बाद आगे अगस्त 2015 में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा, अगस्त 2015 में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा यानी कि यूएनओ द्वारा सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य, जिसको एमडीजी बोलते हैं, एमडीजी यानी कि 1000 सालों का लक्ष्य, जिसको बोलते हैं सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य, जो ये कह लें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल निर्धारित किया गया था, यानी सतत विकास लक्ष्य, इसको 2030 तक फॉलो कर मतलब प्राप्त करना है, यानी कि 15 सालों का समय था। लेकिन ये जो सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य है ये 1000 सालों के लिए निर्धारित किया हुआ विकास एजेंडा होता है, जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ ने 2015 में निर्धारित किया था। तो 2015 में संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा सहस्त्राब्दी विकास लक्ष्य यानी कि एमडीजी 2000 से 2015 के स्थान पर सतत विकास लक्ष्य यानी उसको हटा दिया गया। एमडीजी यानी सहस्त्राब्दी एक सा, एक हज़ार साल का लक्ष्य नहीं बनाएंगे, अब पंद्रह पंद्रह साल का लक्ष्य बनाएंगे, कुछ इस प्रकार से बात की गई, यानी कि उसको हटा दिया गया और उसके स्थान पर सतत विकास लक्ष्य यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल वाला एजेंडा लाया गया, जिसमें जिसको हम एजेंडा 30 भी कहते हैं, एजेंडा 30 भी इसको कहा जाता है। एजेंडा 30 किसे कहते हैं? तो sustainable development goals that was held in 2015 by UNO in Paris. तो उसमें जो, जो बैठक हुई थी उसको एजेंडा 30 भी कहा जाता है। एजेंडा 30 इसलिए कि क्योंकि 2030 तक इन एजेंडा को हमें प्राप्त करना है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की 2015 की बैठक जो कि यूएनओ ने करवाया था उसको एजेंडा 30 भी कहा जाता है, को स्वीकार किया गया था, जिसमें जिसमें यानी एजेंडा 30 में 17 मुख्य लक्ष्य निर्धारित किए गए और इसके अलावा 169 सहायक लक्ष्यों को निर्धारित किया गया। यानी कि 17 मुख्य लक्ष्य में जैसे कि सभी को पीने योग्य पानी मिल सके, सभी को शिक्षा मिल सके, सभी का स्वास्थ्य हो सके, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो सके, इस प्रकार की बहुत सारी चीज़ें थी। और हर एक सेक्शन के अंदर में भी बहुत सारे सब सेक्शन थे, यानी कुल मिलाकर के 169 गोल्स थे, सब गोल्स थे, लेकिन मुख्य 17 गोल्स उसमें निर्धारित किए गए थे that, that these have to achieve by 2030।
इन्हीं, उन्हीं में से एक, यानी कि जो सातवां लक्ष्य था, यानी सत्रह लक्ष्यों में से जो सातवां लक्ष्य है वो क्या है, वो है, उसका नाम है सस्ती, उसका नाम यही है कि सस्ती, विश्वसनीय, धारणीय तथा आधुनिक ऊर्जा तक पहुंच सुनिश्चित करना। यानी कुल मिलाकर के ये जो 2018 का प्रश्न पूछा गया था, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का जो एजेंडा सेवन था, एजेंडा सेवन, एजेंडा सेवन का हूबहू वही क्रॉस क्वेश्चन ही पूछ लिया जो कि उसका लक्ष्य है। तो एजेंडा सेवन का लक्ष्य क्या है कि सस्ती, विश्वसनीय, धारणीय तथा आधुनिक ऊर्जा तक पहुंच सुनिश्चित करना। फिर से सस्ती यानी कि जो ऊर्जा तक पहुंच है, पहुंच है वो कैसी होनी चाहिए, सस्ती होनी चाहिए, यानी कि सभी को आराम से एलपीजी मिल जाए, सभी का गाड़ी आराम से चल जाए, महंगी ना हो कारें, और सस्ती ईंधन मिल जाए। तो कुल मिलाकर के सस्ती ईंधन तक पहुंच, विश्वसनीय ईंधन तक पहुंच यानी कि जिसमें सभी को विश्वास हो इस प्रकार के ईंधन, और धारणीय, धारणीय मतलब कि ग्रीन फ्यूल जो हो गए, जैसे कि हाइड्रोजन, मीथेनॉल, इथेनॉल या अन्य प्रकार के इलेक्ट्रिक वाहन हो गए, तो ये सारी यानी कि धारणीय ऊर्जा तथा आधुनिक ऊर्जा तक पहुंच सुनिश्चित करना, ये है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का सातवां वाला लक्ष्य। सस्ती, विश्वसनीय, धारणीय, आधुनिक। सस्ती, विश्वसनीय, धारणीय, आधुनिक। सस्ती, विश्वसनीय, धारणीय तथा आधुनिक ऊर्जा तक पहुंच सुनिश्चित करना। अब नेक्स्ट पैरा में ऊर्जा और इसकी उपलब्धता आज मानव सभ्यता के सामने वाली, सामने आने वाली अधिकांश चुनौतियों और अवसरों को परिभाषित करती हैं। यानी वर्तमान में जो मानव समाज है, मानव सभ्यता है, इसकी सबसे बड़ी चुनौती क्या है? तो एनर्जी है। और सबसे बड़ा अवसर क्या है? तो वो भी एनर्जी है। यानी इस बड़ी चुनौती को हम जब अचीव करने का काम करते हैं तो ये एक तरीके से हमें कह लें कि अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करती है, बहुत सारे कह लें कि इनोवेशन का, बहुत सारे रोज़गार का, इन सारी चीज़ों का। तो ऊर्जा और इसकी उपलब्धता आज मानव सभ्यता के सामने आने वाली अधिकांश चुनौतियों और अवसरों को परिभाषित करती हैं। यह सर्वमान्य है कि आधुनिक ऊर्जा सेवाएं मानव की भलाई के लिए आवश्यक हैं। यानी जितने भी ऊर्जा के स्रोत अगर ये नहीं रहेंगे तो जो है किसी भी देश की अर्थव्यवस्था रुक जाएगी। डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम ने भी कहा था कि देश को अगर मतलब विकसित करना है या देश को आगे बढ़ाना है तो उसके लिए ऊर्जा डिपेंड करता है कि किसके किसके पास ज़्यादा एनर्जी कंजर्वेशन या एनर्जी का कह लें कि खपत कौन सबसे ज़्यादा कर पा रहा है। तो किसी भी देश के आर्थिक विकास के लिए महत्वपूर्ण है तथा स्वच्छ जल, स्वच्छता यानी ऊर्जा का उपयोग कहाँ कहाँ पर है, तो किसी भी देश के आर्थिक विकास के लिए एनर्जी का किसी भी देश के आर्थिक विकास, इकोनॉमिकल डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है, क्योंकि कोई भी कनेक्टिविटी होगी या कोई भी ट्रांसपोर्टेशन होगा वो एनर्जी के माध्यम से ही होगा। दूसरा, स्वच्छ जल यानी सभी को पीने योग्य पानी मिल सके, वाटर। स्वच्छता यानी कि कह लें सैनिटेशन, स्वास्थ्य यानी कि हेल्थ, स्वास्थ्य देखभाल एवं अन्य उपयोगी ऊर्जा सेवाओं को प्राप्त करने के लिए भी आवश्यक है। यानी ये सारी चीज़ें हम तभी प्राप्त कर पाएंगे जब हमारे पास एनर्जी रहेगा। गरीबों की सस्ती, भरोसेमंद और आधुनिक ऊर्जा सेवाओं तक पहुंच सुनिश्चित करना गरीबी उन्मूलन के लक्ष्य को सक्षम बनाता है, बनाना है। जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल सेवन है, जिसमें सस्ती, विश्वसनीय, धारणीय और आधुनिक ऊर्जा स्रोतों तक सबकी पहुंच की बात की गई है, तो वो सभी तक ऊर्जा की पहुंच कैसे हो पाएगी अगर गरीबों को सस्ते वाले, सस्ता और भरोसेमंद जो है ऊर्जा का स्रोत मिल जाएगा। जैसे कि प्रधानमंत्री ने, प्रधानमंत्री जी ने प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के तहत करीब दस करोड़ जो है ये सिलेंडर वगैरह बांटे हैं। तो ये क्या है, ये गरीबों को सस्ती और भरोसेमंद आधुनिक ऊर्जा वाली सेवा दे दी हैं। तो इससे गरीबी उन्मूलन यानी कि जो पावर्टी ये डिप्लीशन है उसमें भी हमें मदद मिलेगी। वहनीय एवं विश्वसनीय तथा आधुनिक ऊर्जा प्रौद्योगिकी नवाचार के माध्यम से गरीबों तक पहुंचाई जा सकती है। यानी नवाचार करके, जैसे मान लीजिए अपना ये है गोबर गैस प्लांट है या बायोमास प्लांट जिसको बोलते हैं बायोमास प्लांट, तो इन सब का हम बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करके इससे एनर्जी भी प्राप्त कर सकते हैं और साथ में इससे बहुत सारा ऑर्गेनिक जो खाद होती है उसको भी प्राप्त कर सकते हैं। तो इससे क्या हो, ये वहनीय हो गया, यानी कि आराम से अफोर्ड भी कर पाएंगे ग्रामीण लोग, और ये धारणीय भी है, यानी प्रकृति को नुकसान भी नहीं है और खेती को फ़ायदा भी है। तो इस प्रकार से हम ऊर्जा स्रोतों तक पहुँचें ताकि S D G seven को हम अचीव कर सकें। यह गरीब समुदायों को स्थानीय स्वच्छ ऊर्जा संसाधनों का उपयोग करने के लिए सक्षम तो बनाता ही है, साथ ही संभावित राजस्व उत्पादन की अनुमति भी देता है। यानी कि जैसे वो जाएंगे मान लीजिए कि जंगल में गए बहुत सारा लकड़ी बीनने के लिए, तो उससे महिलाओं के स्वास्थ्य पर भी नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। तो जब वो उसमें नहीं जाएंगी या धुएं वाले पे भोजन नहीं बनाएंगी तो उनकी जो औसत उम्र होती है, औसत जो जीवन काल होती है, वो भी बढ़ जाता है। क्योंकि धुआं से कई प्रकार के रोग वगैरह होते हैं, दमा वगैरह, तो महिलाओं की मृत्यु जो है अक्सर करके उससे उनकी जो औसत आयु है वो घट जाती है। ओवरऑल महिलाओं की औसत आयु घट जाती है। तो स्वास्थ्य पर नकारात्मक प्रभाव पड़ता है। तो सस्ती और वहनीय ऊर्जा उनको प्रोवाइड करेंगे तो उनका हेल्थ भी सही रहेगा। तो भारत ने सतत विकास लक्ष्यों के तहत वहनीय एवं धारणीय ऊर्जा को लोगों की पहुंच तक लाने के लिए कई महत्वपूर्ण कदम उठाए हैं। क्या कदम उठाए हैं? जैसे कि ऊर्जा दक्षता में सुधार हेतु national energy labelling programme, national energy labelling programme. इसके अलावा green rating for integrated habitat assessment यानी गृह की शुरुआत की है। स्वच्छ और नवीकरणीय ऊर्जा के लिए राजीव गांधी ग्रामीण एलपीजी वितरण योजना।
राष्ट्रीय जैव ईंधन नीति ये भी बनाई गई है, राष्ट्रीय जैव ईंधन नीति बनाई गई है। साथ ही ऊर्जा संरक्षण एवं सुरक्षा हेतु क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म, राष्ट्रीय विद्युत नीति आदि को प्रावधानित किया गया है। सतत विकास लक्ष्य की पूर्ति हेतु भारत ने I N D C लक्ष्य निर्धारित करते हुए 2030 तक अपनी सकल ऊर्जा ज़रूरत का लगभग एक तिहाई हिस्सा नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से उत्पन्न करने का लक्ष्य भी रखा है। भारत ने लक्ष्य रखा है कि 2022 तक 175 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी प्राप्त करना है, 2030 तक 450 गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी से प्राप्त करना है। और हमारे मुकेश अंबानी जी ने लक्ष्य रखा है कि आने वाले 2030 तक, 2030 तक हम हाइड्रोजन फ्यूल को जो है एक डॉलर प्रति लीटर, एक डॉलर प्रति लीटर के स्तर तक लेकर आएंगे, जिसका इस समय वर्तमान में तीन से लेकर के तीन डॉलर से लेकर के साढ़े छः डॉलर प्रति लीटर के उससे लागत से उत्पादन हो रहा है। उन्होंने लक्ष्य रखा है कि 2030 तक एक डॉलर प्रति लीटर तक हम हाइड्रोजन फ्यूल को लेकर के आएंगे, तो इससे भी देश को जो है वो ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी मिलने में सहायता मिलेगी, जिससे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो जी, जो S D G सेवन है उसको हम लोग अचीव कर सकेंगे। तो ये है इस वीडियो का डिस्कशन। Hope you understand. नमस्कार, जय हिंद।